बस कुछ दिन लगातार इसे पीछे, बढ़ती हुई चर्बी हो जाएगी सिर्फ 15 ही दिन में गायब अगर आप भी अपनी बढ़ती चर्बी को लेकर बहुत ज्यादा परिशान हो रहे हैं तो ये जूस आप हर सुभा नियम से लेना शुरू करते आपकी बढ़ती हुई चर्बी पर तो कंट्रोल होगा ही साथ ही साथ दोस्तों आपकी स्किन के रिंकल्स खत्म हो जाएगी और तवचा बहुत ज्यादा टाइट हेल्डी और ग्लोइंग हो जाएगी साथ ही साथ पाचन तंत्र से जुड़ी कई सारी बिमारिया आपको नहीं होगी जैसे कि अगर आपको पेट में ग्यास, कब्स, ऐसे डिटी की प्रॉप्लम रहती है तो वो भी इससे ठीक हो जाएगी और आपकी बढ़ती हुई चरबी बहुत ही तेजी से कम होने लगेगी तो दोस्तों कैसे बनानी है इस रेमेडी को जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेर जरू कीज़ेगा और साथ ही साथ हमाई चैनल हेल्दी को सब्सक्राइब करना बहुत हुई दोस्तों यहाँ पर इस रेमेडी को इस नुस्खे को बनाने के लिए हमें गाजर यानी कैरेट को लेना है और कैरेट के अंदर भरपूर मात्रा में प्रचूर मात्रा में होता है वायटमिन C जो की आपकी बोड़ी से extra damage toxins को साफ करता है और यह आपके मटापे पर भी बहुत जादा काम करता है मोटापे को कम करने के लिए बहुत जादा हल्प करता है वहीं दोस्तों गाजर आपके शरीर से कॉलेस्ट्रोल के स्थर को कम करता है और आपके फेपडों की सफाई करने के लिए भी बहुत ही जादा अच्छा होता है गाजर के अंदर पर्चूर मात्रा में फाइबर्स एंटी ऑक्सिडन्स बाय जाते हैं जो कि आपके शरीर की चर्बी को कम करने के साथ साथ आपको कई सारे हेल्थ पैन्फिट देता है अगर आपके बाड़ी में खोन बहुत जादा गाढ़ा हो रहा है तो यह उसको पतला करता है साथ ही साथ खोन की पूर्ती भी करता है दोस्तो अगर आप इसको लेंगे तो आपका पाचन तंत्रे सही तरह से काम करेगा पाचन तंत्रे जब आपका सही तरह से काम करता है तो जो भी आप खाते हैं वो आसानी से डाइजस्ट होता है और अगर पाचन तंत्रे सही तरह से काम नहीं कर पाता तो आप जो खाते हैं वो सड़ जाता है पैट में और उसकी चरबी बढ़ने लगती है तो अगर आप इस juice को नियम से अपनी डाइट में शामिल कर लेंगे दोस्तों तो आपकी पेट की चरबी बहुत यासानी से melt होना start हो जाएगी आपके पेट की चरबी हो चाहे जांगो की चरबी हो बहुत ही कम टाइम में ये आपकी चरबी को पिगला देगा तो आपको क्या करना है आपको चाहिए दोस्तों क्यारट और क्यारट को आपने अच्छे से पील ओफ करना है इसका उपर का जो ये पोर्शन होता है इसको हटा दीचे और आपको इसे अच्छी तरह से वाश करने के बाद ही इसको यूज करना है आपको इस गाजर को अच्छी इसे बहुत जादा खत्रा बना रहता है कि आपको मौटापा हो सकता है। दोस्तों इस नुस्की का सेवन आपको सुभा में खाली पेठी करना होगा। तो इससे आपकी चर्वी बहुत ही तेजी से कम होने लगेगी दोस्तों और आपको लगातार इसका सेवन करना है लग पग आप इसे दो महीने तक लगातार डीचे और आपकी बोडी में जो चैंजिस होंगे वो आप देखकर खुदी हरान रह चाएंगे इतनी ज्यादा फाइदेमन्द है ये रेमेडी तो दोस्तों आपको गाजर को अची तरह से प कामेडी को आप लगातार दो महीने तक लेंगे तो मैं गैरंटी के साथ किया सकती हूँ कि आप अपने बोडी से चार से पाँच किलो वजन आसानी से कम कर सकते हैं और इसको सही टाइम पर और सही तरीके से आपने लेना है अद्रक को भी आप अच्छी तरह से पील उफ करक इसको छनी की मदद से चान कर इसके रस को निकाल लीजे और इस तरीके से आपका जो गाजर का रस होगा वो अच्छे से घर पर ही बन करके तयार हो जाएगा और यह जो गाजर का रस होगा दोस्तों यह आपके शरीर से शरीर की इम्यूनिटी को भी बढ़ा देगा आपकी आपके बोडी में जो विशाक्त पदार्थ जमा हैं, जो कि आपके लीवर को खराब करते हैं, आपके लीवर पर जमे मल को भी एसाफ करता हैं, और दोस्तों, अगर आप इसे सुबार में खाली पेट लेंगे, तो आपका डाइजेशन भी बहुत अच्छा होना स्टार्ट हो आपका डाइजेशन द्रोस्त होगा, और साथ ही साथ आपके पेट की चरपी में बहुत ही आसानी से मेल्ट हो जाएगी, तो आपको बस इस तरह से चानना है, उसके बाद आप इसमें आदे निम्बु का रस या फिर नमक डाल सकते हैं, मैं यहाँ पर यह काला नमक इसके अ परसनालीटी को भी से इन्हेंस कर सकते हैं, स्किन भी ग्लॉइंग हो की, अपका वैट को यह मेंटेन करके रखे की, सो गाइज इसको जरूर ट्राय करें, यह बहुत ही नैच्रल और बहुत ही आसान रेमिडी है, जरूर ट्राय करके देखें, और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है, तो इसको लाइक और शेर जरूर कीजिए, साधी साथ अगर आप किसी भी टॉपिक्स पर वीडियो चाहते हैं, तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, धन्यवाद